আমি যে তোমার শুধু যে তোমার আমি যে তোমার। अब ये गाना आप में से कई लोगों ने सुना होगा क्योंकि ये है ही इतना पॉपुलर। एंड मुझे याद है ये भूल भुलैया का गाना तब रिलीज़ हुआ था जब मैं स्कूल में थी और तभी मुझे ये गाना बहुत ज़्यादा क्रीपी और you know spooky लगता था। अभी इस गाने को ऐसे कंपोज किया गया है so that it can get that so called classical feel in it, right? So there have been elements borrowed from Hindustani music in this song. तो मेरे दिमाग में ऐसे आया कि why not use the example of this song to learn about the elements of Hindustani music, right? So let's go. सबसे पहले हम बात करेंगे गाने के स्ट्रक्चर के बारे में। अभी अगर आप कोई भी फिल्मी गाना ले तो उसमें एक स्पेसिफिक आपको स्ट्रक्चर दिखाई देता है। एक अस्थाई होती है और अंतरे होते हैं काफ़ी सारे, ओके? आमी जे तुमार में एक अस्थाई है और दो अंतरे हैं। तो ये अंतरा और स्थायी का कंसेप्ट एक्चुअल में बोरो किया गया है from Hindustani music, specially from khayal and Dhrupad शैली। तो ख्याल और ध्रुपद शैली, even for that matter thumri और टप्पा जब गाते हैं तब उनके कॉम्पोजिशंस होते हैं जिन्हें बंदिश कहते हैं, you know, राग में बिठाए गए सॉर्ट ऑफ लाइक कॉम्पोजिशंस, जिनमें हम अंतरा और अस्थाई को, सॉरी अस्थाई और अंतरा, ऐसे उनको हम देखते हैं उस स्ट्रक्चर में। अब ट्रेडिशनली देखा जाए तो बंदिश में अस्थाई, अंतरा, संचारी और आभोग ऐसे चार हिस्से हुआ करते थे, पर वो हम किसी और दिन डिस्कस करेंगे। But in modern Hindustani music it is just sthayi and antara, okay? तो ये आप याद रखिए और इसे बोरो किया गया है फिल्म म्यूज़िक में भी। तो जनरल पैटर्न कैसे होता है कि you sing the sthayi, then there is some music that comes in, फिर आप अंतरे को गाते हो और फिर वापस स्थायी के पास आ जाते हो, है ना? तो it's like um, इस गाने में আমি যে তোমার শুধু যে তোমার, this is the अस्थाई, एंड साथी रे साथी रे मर के भी तुझको, ये आ गया अंतरा। अभी इस गाने में दोनों अंतरे जो है वो उसकी ट्यून बिल्कुल ही सेम है।
है ना? बट ऐसे भी गाने होते हैं जिनमें जो अंतरे हैं उनकी ट्यून अलग अलग होती है। फॉर एग्जाम्पल कल होना होगा गाना, है ना? हर घड़ी बदल रही है दू the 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 the. ये अस्थाई हो गई। अंतरा फ़र्स्ट अंतरा इज़ दा रा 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 रा। एंड सेकंड अंतरा डिफरेंट ट्यून दा रा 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 रा। है ना? तो ये याद में रखिए। Okay so now going on to the elements of Hindustani music used in this song पहले एलिमेंट की बात करते हैं। जब गाना शुरू होता है ना, আমি যে তোমার শুধু যে তোমার আমি যে তোমার तत्ते तिरकड़ता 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 तत्ते तिरकड़ता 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 तत्ते तिरकड़ता तिरकड़ता तिरकड़ता। अभी ये तिरकड़ता तिरकड़ता ये सब क्या है? तो दिस एलिमेंट is called बोल। ये बोल जो है वो तबले के बोल है, स्पेसिफिकली तबले के बोल है। And the concept of bol is basically Hindustani music में ऐसा एक ट्रेडिशन है कि इंस्ट्रूमेंट के साउंड को आप ह्यूमन वॉइस से इमिटेट करते हो। ओके, तो उस साउंड्स को आप जब गाते हो तो ये बोल पैदा होते हैं। तो um, इस गाने में I think पखावज के बोल भी यूज़ किए गए हैं, धागे धिन ये ऐसे सब बोल होते हैं। एंड तबले का साउंड अलग होने से उसके जो बोल है वो पखावज के बोलों से अलग है। बट बेसिकली इस गाने में परकशन इंस्ट्रूमेंट्स के बोलों का इस्तेमाल किया गया है। अभी हिंदुस्तानी म्यूज़िक में ख़ास करके जो कथक शैली है, डांस की शैली जो है, उसमें जब डांस करते हैं तब लयकारी करने में इन बोलों का बहुत ज़्यादा इस्तेमाल किया जाता है। तो इस गाने में of course Monjulika is dancing, right? So उसमें that is why this bol just highlights the whole feel of the song. अभी दूसरे एलिमेंट की ओर जाते हैं तो उसमें when the song progresses, when the asthayi only progresses, you have मेरी चाहते तो फिजा में बहेंगी, जिंदा रहेंगी होके फना। तननन तुम तननन तुम तननन तुम तननन तुम तान देर तान देर देरे ना। अभी ये क्या थे? ये तबले के बोल थे? तो नहीं, ये एक्चुअली तराने के बोल हैं। अब तराना ये हिंदुस्तानी संगीत में एक गीत शैली है जिसमें कहा जाता है कि मीनिंगलेस बोलों का इस्तेमाल किया जाता है। ओके, बट कुछ लोग ऐसे भी कहते हैं कि ये बोल दरअसल मीनिंगलेस नहीं थे, ये अपभ्रंश है फ़ारसी शब्दों का। You know it's a corrupt form of Persian language के लिरिक्स, है ना? But now it has come down to sounding quite meaningless and something that gives a very nice sound, but it doesn't form any lyrical uh, meaning as such. अगर आप मुझे पूछोगे तो yes, it's definitely the corrupt version of Farsi words, but at the same time थोड़ा जो अलग साउंड्स का इन्फ्लुएंस है, जैसे परकशन इंस्ट्रूमेंट या फिर स्ट्रिंग um, इंस्ट्रूमेंट्स के जो साउंड्स हैं, उनका भी इन्फ्लुएंस इस uh, इन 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 बोलों में हम पाते हैं। तो तराने के बोल कैसे होते हैं? तो जैसे फॉर एग्जांपल ताना तोम, तोम नोम, ताना देरेना, तो ये बोल जो है बहुत यूनिक है और आप उन्हें आइडेंटिफाई कर सकते हैं जब आप उन्हें सुन लेते हैं। अभी तीसरा एलिमेंट जो बहुत ही ज़्यादा इस्तेमाल किया गया है इस गाने में वो है सरगम। ओके, तो सरगम is a very interesting hack. अगर आपको किसी भी um, गाने को you know एक um, हिंदुस्तानी फ्लेवर देना है तो सरगम आ जाता है। अब सरगम यानी सारे गमा पधनी, इन uh, बोलों के इस्तेमाल से जब आप कोई भी मेलोडिक फ्रेज गाते हैं तो उसे सरगम कहा जाता है। So this whole piece of सा नी ध नी ध म म ग सा नी ध नी सा ग म, ये तो बस एक पार्ट है, but it goes on and on, right? And even the climax of the song, the the नी नी सा सा ग ग नी नी सा सा ग ग म म सा सा ग ग म म the the ग ग म म the the नी नी म म the the नी नी सा सा the the नी नी सा सा ग, ये भी सरगम से एंड हो रहा है। Now fourth element is the element of तान। ओके, तो ख्याल के, ख्याल शैली के वोकैबुलरी के हिसाब से तान यानी एक मेलोडिक फ्रेज को, किसी भी स्वरों को, स्वरों के फ्रेज को एकदम स्पीडीली लेना, एक स्पीड में लेना, है ना, एकदम फास्ट उसको गाना, उसको तान कहते हैं। तो इस गाने में मोस्टली सरगम की तान आई है, जैसे ग ग ग सा सा नी नी सा सा नी नी दा दा नी नी सा सा नी नी दा दा म म ग ग सा सा नी नी दा दा, ये सरगम की तान है। Now remember, Dhrupad शैली में तान का मीनिंग अलग है, so don't get confused. Dhrupad में जब आप तान बोलते हो तब it's taking like a melodic piece in a very slow manner, like ना।
तो इसको तान कहते हैं। So yes, same thing can have different meanings even in Hindustani music. अभी फिफ्थ एलिमेंट की बात करें तो है the element of ornamentation, जिसे हम कहते हैं अलंकार या फिर लोग उसे कहते हैं हरकतें। तो उसका जो इस्तेमाल है वो काफ़ी ज़्यादा किया गया है इस गाने में, स्पेशली the ornament of मुर्की। अब मुर्की क्या है वो आपको मैं गा के बताती हूँ इस गाने के थ्रू, बट जस्ट शब्दों में बयां करूँ तो एक बहुत ही हल्की, बहुत ही डेलिकेट सी हरकत है। तो आमी जे तोमार में बहुत सारी मुर्कियाँ हैं। फॉर एग्जाम्पल, आमी जे जे तोमार सो ना, ये मुर्की हुई। ना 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 आ, आ, ये भी मुर्की। मेरी चाहते तो फिजा में में मुर्की बहेंगी, जिंदा रहेंगी होके, ये भी मुर्की है। दा रा रा रा, दा रा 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 रा, दा रा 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 रा। ओके, फिर there comes a cluster of murkis in आकार। आ, ये सब मुर्कियाँ थी एक क्लस्टर में। ओके, तो इस गाने में इतना ज़्यादा यूज़ किया गया है मुर्की का to like make it sound very Hindustani. चलिए तो फिर दोस्तों इस वीडियो के लिए बस इतना ही। अ, अगर आपको मेरा ये चैनल पसंद है तो ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो पसंद आया होगा तो इसे लाइक कीजिए, दूसरे वीडियोस को देखिए, उन्हें शेयर कीजिए एंड फलाना फलाना। तो आपसे मुलाकात होगी अगले वीडियो में, तब तक के लिए पीस।